नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Maha Khabar. आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो हमें सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Bhojpuri के सुपरस्टार खेसारी लाल यादव आज 15 मार्च को अपना सैंतीसवां बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हैं। एक्टर को जन्मदिन की शुभकामनाएं देते हुए एक्ट्रेस काजल राघवानी ने उनके साथ अपनी कई रोमांटिक तस्वीरें शेयर की है। फोटोज में काजल राघवानी फ्लावरी पैटर्न वाले येलो एंड ब्लैक साड़ी में नजर आ रही हैं। वहीं खेसारी लाल यादव ब्लैक जींस और व्हाइट टी शर्ट में नजर आ रहे हैं। काजल राघवानी ने इन तस्वीरों को शेयर करते हुए लिखा है कि हैप्पीएस्ट बर्थडे टू यू। अब क्या ही लिखूं, दुआ और खुशियां अनगिनत मिले यही प्रार्थना है। और बहुत बहुत शुक्रिया मुझे हिम्मत देने के लिए, मोटिवेट करने के लिए। आपको ढेर सारा प्यार और कामयाबी मिले। मेरी, मेरे परिवार और दोस्तों की तरफ से आपको ढेर सारा प्यार। बताते चलें कि काजल राघवानी की इस पोस्ट ने सभी को चौंका दिया है। काजल राघवानी और खेसारी लाल यादव की जोड़ी पर्दे पर सुपरहिट रही है। दोनों की जोड़ी फैंस को बहुत पसंद है और एक वक्त था जब सोशल मीडिया पर काजल और खेसारी के मोहब्बत के चर्चे हुआ करते थे। हालांकि बाद में दोनों के ब्रेकअप की खबरें आईं और दोनों ने दूरियां बना ली। काजल राघवानी ने सुपरस्टार खेसारी लाल यादव पर आरोप लगाया था कि वह उन्हें बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। काजल ने खेसारी पर एक यह भी आरोप लगाया था कि वह अपने फैंस के जरिए उन्हें गालियां दिलवाते हैं। काजल ने यहां गुजराती होने की वजह से टारगेट किए जाने की बात भी कही थी। वहीं खेसारी लाल यादव ने काजल पर धोखेबाज होने का आरोप लगाया था। आपको बताते चलें कि दोनों फिल्म कर रहे थे, उसके बाद दोनों के बीच में दूरियां आईं। इसके बाद खेसारी लाल यादव के फैन लगातार काजल राघवानी को टारगेट करने लगे। जहां भी काजल राघवानी सोशल मीडिया पर लाइव होती या सोशल मीडिया पर कोई भी बातचीत कर रही होती, वहां खेसारी लाल यादव के फैंस चले जाते थे और गालियां देना शुरू कर देते थे। इससे काजल राघवानी काफी परेशान थी। अब हालात बदले बदले नजर आते हैं।